नमस्कार, Asia News India में आपका स्वागत है। मैं प्रिया आपके साथ।
गृह मंत्री अमित शाह ने शुक्रवार 15 मार्च को कहा कि पाकिस्तान के कब्जे वाले कश्मीर PoK भारत का हिस्सा है। वहाँ रहने वाले सभी लोग भारतीय हैं, चाहे वो हिंदू हों या मुस्लिम। शाह ने ये बातें इंडिया टुडे कॉन्क्लेव में बातचीत के दौरान कही। शाह ने नागरिकता संशोधन कानून पर भी बात की। उन्होंने इस कानून के दायरे से मुस्लिमों को बाहर रखने पर कहा, सीएए के तहत पाकिस्तान, अफगानिस्तान और बांग्लादेश से भारत आए हिंदू, सिख, जैन, बौद्ध, ईसाई और पारसी शरणार्थियों को नागरिकता दी जाएगी। ये तीनों इस्लामिक देश हैं, वहां मुस्लिमों का उत्पीड़न नहीं होता है। गृह मंत्री ने कहा, भारत पाक के विभाजन के दौरान तत्कालीन प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरू सहित कांग्रेस के कई नेताओं ने कहा था कि पाकिस्तान से आए अल्पसंख्यकों का भारत में स्वागत किया जाएगा। तब पाकिस्तान में हिंदू आबादी तेईस फीसदी थी, अब यह घटकर दो फीसदी हो गई है। शाह ने कहा, बांग्लादेश में हिंदुओं की संख्या बाईस फीसदी से घटकर दस फीसदी हो गई है। अफगानिस्तान में पहले सिखों की संख्या करीब दो लाख थी, अब वहां सिर्फ तीन सौ अड़सठ सिख बचे हैं। हमने कांग्रेस का किया वादा पूरा किया है। अमित शाह ने सीएए का विरोध कर रहे नेताओं पर भी निशाना साधा। उन्होंने कहा, जो लोग यह कहकर सीएए का विरोध कर रहे हैं कि कानून धर्म पर आधारित है, वही लोग मुस्लिम पर्सनल लॉ जैसे कानूनों का समर्थन करते हैं। सीएए में नागरिकता छीनने का कोई प्रावधान नहीं है। विपक्षी पार्टियां सीएए के नाम पर मुस्लिमों को भड़का रही है। सीएए के कारण किसी की भी नागरिकता नहीं जाएगी। मैं मुस्लिम भाइयों और बहनों से कहूंगा कि वे विपक्ष की बात न सुनें।
इसी के साथ बने रहिए Asia News India के साथ। धन्यवाद।